नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का knowwithskant पर। आज हम Preposition के अंतर्गत behind और after के प्रयोग को समझेंगे, तो आइए समझते हैं। दोस्तों, behind का हिंदी अर्थ के पीछे होता है। इसका प्रयोग हम जब करते हैं जब एक वस्तु या व्यक्ति किसी दूसरे वस्तु या व्यक्ति के पीछे स्थिर अवस्था में खड़ा होता है, तो ऐसी स्थिति में हम वहाँ पर behind का प्रयोग करते हैं। इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। He is standing behind the tree, वह पेड़ के पीछे खड़ा हुआ है। इस वाक्य को पढ़ने से हमें पता लग रहा है कि वह जो है पेड़ के पीछे खड़ा हुआ है, अर्थात वो गति में नहीं है, स्थिर अवस्था में पेड़ के पीछे खड़ा हुआ है। इसीलिए यहाँ पर के पीछे के अर्थ में, बैक यानी पीछे के अर्थ में behind का प्रयोग किया गया है। after का प्रयोग हम जब करते हैं जब एक वस्तु या व्यक्ति किसी दूसरे वस्तु या व्यक्ति के पीछे गति की अवस्था में हो, तब वहाँ पर हम पीछे के अर्थ में after का प्रयोग करते हैं। इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। The cat ran after the rat, बिल्ली चूहे के पीछे भागी। तो इस वाक्य को पढ़ने से हमें यहाँ पर पता लग रहा है कि जो बिल्ली है वो चूहे के पीछे है, लेकिन किस अवस्था में है? गति की अवस्था में। रैन मतलब दौड़ी, तो यहाँ पर बिल्ली चूहे के पीछे लेकिन कैसी अवस्था में? गति की अवस्था में दौड़ी, तो इसलिए यहाँ पर after लगा है। I hope आप बड़े अच्छे से समझ गए होंगे कि जब एक वस्तु दूसरे वस्तु के पीछे स्थिर अवस्था में हो तो वहाँ पर हम पीछे के अर्थ में behind का प्रयोग करते हैं, और जब एक वस्तु दूसरे वस्तु के पीछे गति की अवस्था में हो तो वहाँ पर हम पीछे के अर्थ में after का प्रयोग करते हैं। I hope आज का ये टॉपिक आपको बड़े अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए JAY HIND दोस्तों, और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें।